नमस्कार, मेरा नाम उत्कर्ष है, आप Live Cities देख रहे हैं। आप सभी को chhath puja की हार्दिक शुभकामनाएं। देखिए, chhath puja जो है वो बीते दिन से शुरू हो गया है, जब नहाई खाई से छठ का जो पावन पर्व होता है वो शुरू हो गया है और आज खरना का प्रसाद जो है वो तमाम घरों में बन रहा है। तमाम छठ व्रती जो हैं वो छठ घाट जा रहे हैं, गंगा स्नान कर रहे हैं और शाम की पूजा की तैयारियां हो रही हैं। और ऐसे में देखिए, राजधानी पटना में कई जगहों पर छठ का जो फल है और नारियल जो है उसका वितरण हो रहा है। और ऐसे में समाज सेवी Bittu Singh और उनकी धर्मपत्नी जो कि नगर निगम में मेयर की प्रत्याशी भी हैं vinita bittu singh, दोनों के द्वारा उनके सौजन्य से आप देख सकते हैं कि किस तरीके से नारियल, सूप और फल का वितरण हो रहा है। इस तस्वीरों में आप देख सकते हैं किस तरीके से जो श्रद्धालु हैं वो कतारबद्ध तरीके से यहाँ पहुँच रहे हैं और सौजन्य जो है वो Bittu Singh जो कि समाज सेवी हैं और साथ ही साथ vinita bittu singh जो कि मेयर प्रत्याशी हैं, उनके द्वारा ये तमाम सामग्री का वितरण किया जा रहा है। छठ पर्व जो होता है वो बिहार के लिए काफ़ी अहम माना जाता है, या यूं कह लें कि भगवान भास्कर को अर्घ देकर जो पूजा होती है chhath puja, वो खत्म होती है। और ऐसे में चार दिनों का जो ये पर्व होता है वो बिहार में काफ़ी उत्साह और हर्ष उल्लास से मनाया जाता है। और ऐसे में देखिए, पटना के छठ घाटों पर भी काफ़ी भीड़ चल रहा है और जो तमाम लोग हैं, जो लोग असमर्थ हैं छठ के सामग्री को खरीदने में, उनके लोग, उन लोगों के लिए अब सामने खुद vinita bittu singh और Bittu Singh आ रहे हैं और लोगों को अपने सौजन्य से फल वितरण कर रहे हैं, नारियल वितरण कर रहे हैं। आप तस्वीरों में देख रहे हैं किस तरीके से उनके जो लोग हैं वो पंडाल लगाकर लोगों को सूप, नारियल और जो फल होते हैं वो दे रहे हैं। और ऐसे में छठ पर्व जो है वो शुरू हो चुका है, तो तमाम श्रद्धालु जो हैं वो आ रहे हैं और जितने भी जो फल हैं, नारियल हैं, सूप हैं, वो तमाम चीज़ें यहाँ से ले जा रहे हैं। छठ पर्व को लेकर बिहार में भी तैयारियां काफ़ी ज़ोरों शोरों से हैं और साथ ही साथ पुलिस महकमे में भी तैयारियां हो रही हैं। लेकिन जो सबसे बड़ी बात ये रहती है कि श्रद्धालुओं को दिक्कत ना हो, उसको लेकर ज़िला प्रशासन भी सख्त है और ऐसे में कई समाज सेवी जो हैं वो सामने आ रहे हैं, उन लोगों की मदद कर रहे हैं। और इसी मदद के क्रम में vinita bittu singh जो कि मेयर की भावी प्रत्याशी हैं और साथ ही साथ जो समाज सेवी हैं Bittu Singh, दोनों के द्वारा, दोनों के सौजन्य से ये सूप वितरण हो रहा है। और ये सूप वितरण जो है वो सुबह से किया जा रहा है और शाम तक ये सूप वितरण किया जाएगा। इनके सौजन्य से देख सकते हैं किस तरीके से जो लोग हैं, आप तस्वीरों में देख रहे होंगे कि कैसे यहाँ पहुँच रहे हैं और तमाम लोग जो हैं वो सूप ले रहे हैं, फल ले रहे हैं, जिनको जो आवश्यकता है उस हिसाब से सामग्री ले रहे हैं। क्योंकि कई लोग ऐसे भी होते हैं जो निचले पायदान के होते हैं, जिनके जो असमर्थ होते हैं पूजा करने में, हालांकि पूजा वो हर साल करते हैं, तो ऐसे में कई समाज सेवी जो है वो सामने आते हैं। और अब खुद Bittu Singh लोगों की मदद के लिए पटना में लोगों को फूल और फल बांट रहे हैं। फिलहाल खबर में सिर्फ इतना ही। आप हमारे साथ बने रहें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्द से जल्द कर लें। बहुत बहुत धन्यवाद।